आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और BIOLOGY डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Odd-toed mammals horse ass zebra belongs to the order. पूछा गया है ऑड टोड जो मैमल्स है वो किस ऑर्डर में बिलोंग करते हैं। तो अगर हम लोग मैमेलियन ऑर्डर का बात करें तो मैमल्स में 19 ऑर्डर टोटल पाए जाते हैं, जिनमें से दो ऑर्डर ऐसे हैं जो कि एक ऑड टोड में डिवाइडेड है और दूसरा है इवन टोड। तो इवन टोड और ऑड टोड क्या है? ऑड टोड जो है इनमें जो हूफ रहते हैं, यानी कि जो, जो पैर के नीचे वाला स्ट्रक्चर रहता है वो ऐसे सिंगल रहता है, सिंगल हूफ। और जो इवन टोड रहते हैं इनके जो हूफ रहते हैं वो ऐसे स्ट्रक्चर में पाए जाते हैं। जैसे कि कहाँ पे पाए जाते हैं? जैसे हमारे कैटल्स में, कैटल्स में जैसे काउ, गोट, कैमल्स, जिराफ, इन सब में पाए जाते हैं। और ऑड टोड जो है ये किस में पाए जाते हैं? ये Horse, Ass, Zebra इन सब में पाए जाते हैं। राइनो में भी ये पाए जाते हैं। तो चलिए देखते हैं ये ऑड टोड को क्या कहा जाता है। ऑड टोड को दूसरे नाम से जो कि ऑर्डर है वो कहा जाता है पेरिसोडैक्टाइला। तो इसका नाम है, या फिर ऑड टोड का ही दूसरा नाम है या फिर ऑर्डर का नाम है वो है पेरिसोडैक्टाइला। और अगर हम लोग इवन टोड का बात करें तो वो है आर्टेरियोडैक्टाइला। आर्टेरियोडैक्टाइला में एक और अनयूजुअल फीचर है जो कि रूमिनेंट स्टोमक है। रूमिनेंट स्टोमक इसमें प्रेजेंट रहता है, लेकिन पेरिसोडैक्टाइला में ये नहीं प्रेजेंट रहता है। तो हमारा करेक्ट ऑप्शन जो ऑड टोड मैमल के लिए है वो हो जाएगा पेरिसोडैक्टाइला। नेक्स्ट है लैगोमॉर्फा। तो लैगोमॉर्फा जो है इसमें क्या होता है, फ्रंट टीथ नहीं रहता है। इन ऑर्गेनिजम्स के फ्रंट टीथ जो है वो नहीं रहते हैं और इनके फिंगर्स जो होते हैं वो बहुत ही बड़े-बड़े होते हैं। जैसे एग्जाम्पल में स्लॉथ, आर्मडिलो ऐसे ऑर्गेनिजम्स। फिर अगर बात करें इडेंटाटा का तो ये ऐसे ऑर्गेनिजम्स हैं जो कि हर्बीवोर्स होते हैं, हर्बीवोर्स। और इनमें क्या होता है कि इंसीजर्स जो होते हैं वो बहुत ही लार्ज होते हैं। पहले जो टीथ होते हैं इंसीजर्स वो बहुत ही लार्ज होते हैं और इनमें आते हैं रैबिट्स। हमारा करेक्ट ऑप्शन जो यहाँ पे टोड और टोड मैमल का बोला गया है तो वो हो जाएगा पेरिसोडैक्टाइला, जिसमें कि ऐसे टो दिखाई देता है या फिर हुक्ड भी कहते हैं। और दूसरे जिसमें इवन टोड है उसमें ऐसे डिवाइडेड दो हुक रहता है, इसीलिए उनको क्या कहा जाता है, आर्टियोडैक्टाइला।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।